नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी के लिए कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा ये टॉपिक है हाइट बढ़ाने से लेकर के। अगर हमारी हाइट छोटी होती है तो बहुत सारे कामों में हमें प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा पर्सनैलिटी भी उस ढंग से नहीं दिख पाती है, जिसकी वजह से हम कहीं भी जाते हैं तो कॉन्फिडेंट फील नहीं करते हैं। तो हाइट बढ़ाने के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो क्या होती हैं? सबसे पहले तो आपको बैलेंस डाइट लेना ज़रूरी होता है दोस्तों। खान पान का अगर सही ध्यान रखते हैं आप तो सबसे बेहतर होता है। लेकिन जो मेन बात है, कई लोगों की हाइट कम रह जाती है जेनेटिक रूप से, तो कई लोगों की हार्मोन्स की ग्रोथ कम होने की वजह से। जेनेटिक का मतलब होता है दोस्तों कि आपकी फैमिली में मम्मी पापा दोनों में से कोई हाइट छोटी होती है तो अमूमन क्या होता है कि बच्चों की भी हाइट छोटी हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस समस्या का निजात नहीं है। अगर बचपन से छोटे पर से ध्यान दिया जाए इस बात पे तो आप बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन कुछ परसेंट की इम्प्रूवमेंट ज़रूर कर सकते हैं इसमें दोस्तों। और अगर हार्मोन्स की वजह से दिक्कत है तब तो आप खान पान से उसको कंट्रोल कर सकते हैं, सही कर सकते हैं। तो इसके लिए कौन-कौन सी चीज़ों का सेवन ज़रूरी रूप से करना चाहिए, ये हम आज आपको बताएंगे अपने इस वीडियो में दोस्तों। सबसे पहले पालक। पालक क्यों खाना होता है? क्योंकि इसमें कैल्शियम, फाइबर, आयरन और विटामिन्स भरपूर मात्रा में पाई जाती है, जिसकी वजह से आपके बॉडी की ग्रोथ सही होती है। इसीलिए सबसे पहले मैंने कहा कि आपको डाइट का ख्याल रखना चाहिए, खान पान का ख्याल रखना चाहिए, संतुलित आहार लेना चाहिए, तभी आपकी बॉडी बैलेंस रह पाएगी दोस्तों। इसके बाद दूसरी चीज़ जो है वो है ब्रोकली। विटामिन्स और आयरन से भरपूर ब्रोकली आपके ब्लड को भी बनाने में मदद करती है, जिसकी वजह से आपका शरीर एक्टिव रहता है। और जब आप एक्टिव रहेंगे, आपकी बॉडी में डाइजेशन आपका सही रहेगा, तो फिर आपके हाइट बढ़ने की भी ग्रोथ सही रहेगी। इसके अलावा बीन्स, बीन्स में फाइबर, विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट्स सब पाए जाते हैं दोस्तों। और इसके अलावा सोयाबीन, सोयाबीन आप देखे होंगे दोस्तों, इसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। इसके साथ साथ कार्बोहाइड्रेट भी पाया जाता है। सोयाबीन को आप सब्जी के रूप में भी खा सकते हैं या फिर ऐसे भी उबाल करके पानी में, आप जैसे अच्छा लगे। सब्जी ही ज़्यादातर लोग इसका बनाते हैं। सोयाबीन में प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाई जाती है। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपकी ग्रोथ जो है यानी कि हाइट नेचुरली रूप से बढ़ेगी। अपेक्षाकृत आप अगर आपकी हाइट रुक गई हो या न बढ़ रही हो तो एक खास उम्र होती है कि उम्र का एक चौथाई भाग लोगों की हाइट बढ़ती है उम्र के एक चौथाई भाग तक। अगर आप लगभग साठ साल की उम्र माने तो पंद्रह साल तक, लेकिन अमूमन अस्सी साल मान के चलते हैं, सौ साल मान के चलते हैं, इसी के अकॉर्डिंग होता है दोस्तों। तो इसीलिए अगर स्टार्टिंग में ही बच्चों का ख्याल रखा जाए, उनकी डाइट बैलेंस रखी जाए तो हाइट ग्रोथ सही होगी उनकी। ये था हमारा आज का व्यू आप सभी के लिए दोस्तों। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।